व्याकरण को वहां पर प्रयोग में लाकर प्रभावशाली शब्दों का, भाषा का प्रयोग करके जो लिखा जाता है, जो सुनकर लिखे जाने वाले लेख को श्रुत लेख कहा जाता है। वो झुककर बेंड करके नहीं लिखना चाहिए, क्योंकि उसके शरीर में इससे कुछ हानियां भी हो सकती हैं। जो हमारी सभ्यता है, संस्कृति है, जो हमारा इतिहास है, इसको लिखकर हम संरक्षण रख सकते हैं। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपको जो आपकी व्यवहारिक HINDI है, फर्स्ट सेम के जितने भी मेरे विद्यार्थी हैं, B.COM, B.B.A और B.C.A से, जो आज मैं आपको व्यवहारिक HINDI से जो भाषा कौशल्य है उसके तीन कौशल्य के बारे में मैं जानकारी दे चुकी हूँ। अभी जो अंतिम कौशल्य है क्या है, LEKHAN KOUSHALYA। LEKHAN KOUSHALYA के बारे में आज मैं आपको जानकारी दूंगी। LEKHAN KOUSHALYA जो भाषा की ध्वनियों को जब प्रतीकों के द्वारा लिखित रूप में व्यक्त किया जाता है तो उसे लेखन या लिखित अभिव्यक्ति कौशल्य कहा जाता है। चारों भाषा कौशल्य में से LEKHAN KOUSHALYA सबसे कठिन है। देखिए, भाषा की जो ध्वनि है उस ध्वनियों को जब हम प्रतीकों के द्वारा, यानी जो वाक्य में शब्द, जो पहला शब्द है उसके द्वारा जो क्या है उसे लिखित रूप, उस प्रतीकों को यानी उस शब्द को लिखने का रूप जो प्रदान करते हैं, जो लिखते हैं, उसे LEKHAN KOUSHALYA या लिखित अभिव्यक्ति कहा जाता है। तो जो LEKHAN KOUSHALYA है ये भाषा का चौथा कौशल्य है और ये थोड़ा सा कठिन भी है लिखने। LEKHAN KOUSHALYA भाषा में ये जो चौथा कौशल्य है थोड़ा सा कठिन भी है। देखिए, अब हम LEKHAN KOUSHALYA की आवश्यकता और महत्व के बारे में क्या है जानेंगे, मैं आपको जानकारी दूंगी। जो LEKHAN KOUSHALYA की आवश्यकता है वो जो है विचारों को मूर्त रूप देना व सुरक्षित रखना। यहाँ पर मूर्त रूप यानी देखा जाने वाला रूप, जो कि यहाँ पर पढ़ना और लिखना ये भाषा कौशल्य में मूर्त रूप है और यानी अमूर्त रूप जो है वो बोलना और सुनना है। भाषा कौशल्य में जो बोलना और सुनना है वो अमूर्त रूप, ये लिखना, जो लिखना और पढ़ना है ये मूर्त रूप है। तो इस मूर्त रूप से लिखे लिखते हुए हम क्या है, उस विचारों को सुरक्षित रखते हैं। फिर भाषा के पूर्ण ज्ञान के लिए, यानी इस LEKHAN KOUSHALYA से भाषा का पूरा ज्ञान मिलता है। फिर लेखन के बिना पाठ्य पुस्तिका का कोई अस्तित्व नहीं है, यानी LEKHAN KOUSHALYA के बिना जो आपकी पाठ्य पुस्तिका है उसका कोई अस्तित्व नहीं रहता, क्योंकि जो लिखी हुई सामग्री को ही हम पढ़ते हैं और अगर लिखी हुई सामग्री ही नहीं तो क्या है, पाठ्य पुस्तिका का कोई अस्तित्व ही नहीं रहता। आगे हम देखेंगे यहाँ पर सभ्यता व संस्कृति को संरक्षण प्रदान करने के लिए जो हमारी सभ्यता है, संस्कृति है, जो हमारा इतिहास है, इसको लिखकर हम संरक्षण रख सकते हैं। आगे की पीढ़ी को क्या है उसकी जानकारी मिलेगी। तो यहाँ पर जो संरक्षण, ये एक संरक्षण रखने वाला प्रधान, यानी संरक्षण प्रदान करने वाला कौशल्य, LEKHAN KOUSHALYA। देखिए जो भी हमारा इतिहास हमारे पूर्वजों ने जो किया है वो संरक्षण रहने की वजह से, यानी लिखित रूप में रहने की वजह से हम उसके बारे में आज हम जानते हैं और ये यानी वो पूर्व ज्ञान जो है हमें मिलता है। अगर LEKHAN KOUSHALYA ना हो, यानी उसे लिखकर संरक्षण ना किया जाए, तो क्या हमें हमारे तक ये सारा जो हमारा इतिहास वो क्या हमें पढ़ने को मिलता, उसके बारे में जानने को मिलता है, उसके बारे में कोई ज्ञान मिलता नहीं। इसीलिए LEKHAN KOUSHALYA जो है ये क्या है, संरक्षण प्रदान करता है। अभी हम आगे देखेंगे यहाँ पर LEKHAN KOUSHALYA शिक्षण के उद्देश्य। तो इसके उद्देश्य क्या है LEKHAN KOUSHALYA के उद्देश्य? उद्देश्य, पहला उद्देश्य स्वच्छ और शुद्ध लेख। छात्रों में स्वच्छता और शुद्धता से लिखने की एक क्षमता को उत्पन्न करता है। फिर विराम चिन्हों का प्रयोग, कहाँ पर अल्प विराम, पूर्ण विराम, ये सारा कहाँ पर लगाना है, सारी जानकारी इससे मिलती है। प्रयोग करने को छात्र कहाँ पर प्रयोग करे इसकी जानकारी उनको मिलती है। फिर अपने विचारों व भावों को प्रकट करने के लिए और जो अपने मन की भाव है, विचार है, वो यहाँ पर जो क्या है उन भावों को, विचारों को ले यानी लिखने यानी लिखित रूप प्रदान करता है और दूसरों तक उन विचारों को, उन भावों को प्रकट कराता है। और व्याकरण संभव भाषा का प्रयोग करने सक्षम है, यानी व्याकरण जो व्याकरण है वो संभव भाषा का प्रयोग करने सक्षम हो, जो व्याकरण जो है। और व्याकरण की के द्वारा ही जो भाषा है उसका प्रयोग करने में ये सक्षम बनाता है, यानी उसके काबिल बनाता है। फिर नवीन शब्दावली का प्रयोग, नई नवीन शब्दावली का, नए नए शब्दों का प्रयोग करना भी, कराना भी इस LEKHAN KOUSHALYA का उद्देश्य है। आगे हम देखेंगे, देखिए, और यहाँ पर देखिए सही आकार में अक्षरों को लिख सके, मात्राओं, हलंत आदि का सही प्रयोग कराना। फिर LEKHAN KOUSHALYA का उद्देश्य मात्राओं, जो कहाँ पर मात्राएं लगाना है और क्या है सही आकार अक्षरों को किस तरह से दिया जाता है, अक्षर किस तरह से क्या है उस अक्षर का जो आकार है वो किस प्रकार है, इसकी जानकारी भी इससे मिलती है। और साथ ही साथ मात्राओं, हलंत आदि कहाँ पर लगाना है, ये भी क्या है विद्यार्थियों में क्या है लिखने के लिए प्रेरित करता है, ये इसका उद्देश्य है। और आगे हम देखेंगे कि लेखन सामग्री को सही से प्रयोग करना सीखें। और इसका उद्देश्य और क्या है, जो लेखन सामग्री है जैसे कि पाठ, यानी जैसे कि किताब, कलम, चौक, जो भी लेखन सामग्री है उसे सही प्रयोग करने का है, सही सही प्रयोग करना सिखाता है। और देखिए छात्रों में बैठने का ढंग उपयुक्त हो, रीढ़ की हड्डी लिखते समय सीधी हो। जब छात्र लिखते हैं उनकी रीढ़ की हड्डी सीधी हो और वो क्या है झुक कर ना लिखे तो उनके शरीर में इस तरह की आदतों से विकार उत्पन्न होता है। इसी कारण क्या है लिखते समय ये क्या है छात्रों को सीधे बैठकर लिखते समय सीधे बैठनी चाहिए। तो आगे शब्द तथा वर्णों के बीच में पर्याप्त और एक समान दूरी रखना चाहिए।
जो भी लिख रहे हैं, कोई भी वाक्य एक शब्द से दूसरे शब्द को जब लिखते हैं उसमें पर्याप्त मात्रा में क्या है, गैप होना चाहिए, यानी वहां पर थोड़ी जगह छोड़नी चाहिए, तभी पढ़ने में आसानी होती है और अक्षरों को पूरा जो वाक्य है ठीक से समझ में आता है। तो ये जो है ये LEKHAN KOUSHALYA के उद्देश्य है। अब प्रभावी लेखन के गुण, जो लेखन के गुण है, प्रभावशाली लेखन के जो गुण, गुण है उसके बारे में बता रही हूँ। देखिए, लेखन सुंदर एवं स्पष्ट व सुडौल, यानी लेखन, जो लेखन है, जो लिखता है उसके अक्षर जो लिखता है वो सुंदर हो और सरल हो और देखने के लिए भी अच्छे और पढ़ने के लिए भी वो आसान हो। ऐसे अक्षर लिखना और उसमें प्रभावशाली एवं क्रमबद्धता हो। प्रभावशाली जो लिखा गया है पढ़ने वाले पर वो प्रभाव पड़े, पढ़ने वाले को वो समझ में आए, उसका प्रभाव सीधे उसके ऊपर पड़े, उसे उसका जो लिखा है वो समझ में आ जाए, ये प्रभाव और उसमें क्रमबद्धता। एक विषय अगर लिखा जा रहा है तो उस विषय को संक्षिप्त में लिखते हुए दूसरे विषय की विषय को लिख, ये क्रमबद्धता होनी चाहिए। और जो है भाषा व्याकरण समर्थ, यानी जो व्याकरण जैसे कि वहां पर किस तरह से मात्राएं लगाना है, कहाँ पर हलंत लगाना है, कहाँ पर क्या है पूर्ण विराम, अल्प विराम, ये सारी किस तरह से वाक्य है बनाना है, ये सारी जो व्याकरण से समर्थ हो इस तरह से ही लिखी जानी चाहिए। फिर भाषा एवं शैली में प्रभाव उत्पादकता हो। यहाँ पर देखिए जो भाषा है, जो लिखने की भाषा है, उस शैली में लिखने के ढंग में प्रभावशाली, वो जो लिखा गया वो सीधे पढ़ने वाले को समझ में आ जाए, उसका प्रभाव पड़े, ऐसा लिखना चाहिए। और जो है यानी अभिव्यक्ति संक्षिप्त, स्पष्ट तथा प्रभावपूर्ण हो, और जो भी विषय लिख रहे हैं बहुत संक्षिप्त में हो, स्पष्ट में हो, घुमा फिरा कर बातें नहीं हो, और जो भी विषय बताया जा रहा है बहुत संक्षिप्त में, सरल भाषा में ही हो, ताकि पढ़ने वाले पर उसका प्रभाव पड़े और उसे आसानी से समझ में आ जाए। ये सारे क्या है LEKHAN KOUSHALYA के गुण। आगे हम देखेंगे अब लेखन शिक्षण की विधियां। इसकी विधि पहले रूपरेखानुकरण विधि।
रूपरेखानुकरण विधि, इसमें जो है, इस विधि में शिक्षक श्यामपट्ट या स्लेट पर कलम या पेंसिल से बिंदु रखते हुए शब्द लिख देता है और छात्रों से उन बिंदुओं पर लिखने को बोलता है। इससे शब्द या वर्ण उभर आए। यह लेखन का प्रारंभिक चरण है। यहाँ पर इस विधि जो है, जब नर्सरी या एलकेजी यूकेजी के जो भी बच्चे होते हैं उनको ये, यानी जब विद्यार्थी पहली बार स्कूल में कदम रखता है, जब बच्चा पहली बार स्कूल में कदम रखता है तो वो क्या है, पहले उसे बोलते हुए, फिर क्या है, धीरे धीरे लिखते, लिखने के लिए प्रेरित किया जाता है। तो वो प्रारंभिक जो चरण है वो इस प्रकार होता है। रूप, रूपरेखा विधि में यहाँ पर कोई भी एक अक्षर को, यानी वहां पर छोटे-छोटे डॉट्स, बिंदु लगाते हुए अक्षर को लिखा जाता है बिंदुओं के द्वारा। फिर बच्चे जो हैं उस बिंदुओं को एक दूसरे से जोड़ते हुए पूरे अक्षर को लिखते हैं। इस विधि को क्या है, रूपरेखा, रूपरेखानुकरण विधि कहा जाता है। वहां पर जैसे कि यहाँ पर जो आ अक्षर है, इस तरह से बिंदु बनाते हुए क्या है, अक्षर लिखते हैं। तो बच्चे क्या है, उस पर पूरी तरह उन बिंदुओं को जोड़ते हुए अक्षर को लिखते हैं। ये जो है इस विधि को, इस विधि को जो है रूपा रूप रेखानुकरण, रूपरेखानुकरण विधि कहा जाता है। इस विधि को रूपरेखानुकरण विधि कहा जाता है। जो ये क्या है, प्रारंभिक जो विधि है बच्चों को लिखने में सहायक होती है। दूसरी विधि है स्वतंत्र अनुकरण विधि। स्वतंत्र अनुकरण विधि, इस विधि में शिक्षक जो है, शिक्षक शब्द या वर्णों को कॉपी या स्लेट में, पुस्तक या स्लेट में लिखकर देते हैं और छात्र उसे देखकर लिखते हैं। छात्र क्या है, उसे देखते हुए लिखते हैं। इसको क्या है, अनुकरण लिपि, अनुकरण विधि कहा जाता है। इस विधि में जो है, इस विधि में जो है शिक्षक, अध्यापक वर्ण या अक्षरों को कॉपी यानी पुस्तक या क्या है स्लेट में, पुस्तक या स्लेट पर लिखकर देता है और उसे देखकर छात्र लिखता है। इस विधि को अनुकरण विधि कहा जाता है। अगली विधि है मॉन्टेसरी विधि। मॉन्टेसरी विधि में, इस विधि में ज्ञानेंद्रियों पर बल दिया जाता है, जैसे कि आंख, कान, हाथ। इस प्रयोग में यानी इस पर बल दिया जाता है। इसमें लकड़ी या प्लास्टिक से बने हुए, बनाए हुए और अक्षरों, जो प्लास्टिक और लकड़ी से बनाए हुए अक्षरों पर, कटे अक्षरों पर क्या है, जो अक्षरों के गत्ते होते हैं उस पर विद्यार्थी हाथ फहराते हैं। फिर क्या है, अक्षरों को, ये विधि जो है अक्षरों को सिखाने में बच्चों की बहुत सहायक होती है। यहाँ पर देखिए, ये लकड़ी का गत्ता है, इसमें अक्षर बनाए हुए हैं। इसी तरह इन अक्षरों पर बच्चे क्या है, हाथ घुमाते हुए उस अक्षर को सीखते हैं या सीखते हैं, उसी पर हाथ फहराते हुए सीखते हैं तथा बाद में पेंसिल को उन्हीं अक्षरों पर घुमाते हैं। इसके बाद क्या है, पहले तो हाथ उंगली फहराते हैं, फिर पेंसिल से उन्हीं अक्षरों पर लिखते हैं। फिर छात्र अक्षरों के स्वरूप से, इस विधि से जो है, इस विधि से छात्र अक्षरों को पहचानते हैं। अक्षरों के स्वरूप को पहचानने में ये विधि सहायक होती है। अगली विधि है जैक टॉट विधि। इसमें बालक स्वयं अपना सुधार करता है और इसमें शिक्षक छात्रों द्वारा पढ़े हुए वाक्य को, शिक्षक छात्र द्वारा पढ़े हुए वाक्य को क्या है, लिख कर देते हैं। छात्र अनुकरण करके एक दो शब्द को लिखते हुए पूरे वाक्य लिखते हैं। छात्र क्या है, एक दो शब्द को लिखते हुए पूरा वाक्य जो है, जो पूरा सेंटेंस जो है, वाक्य जो है उसे लिखता है और शिक्षक द्वारा लिखे वाक्य से संशोधन करता है, जोड़ता है, संशोधन करता है, करते जाता है। पूरा वाक्य लिखने के बाद शिक्षक मूल्य वाक्य को बिना देखे उन्हें लिखने को कहते हैं। फिर क्या है, शिक्षक इसके बाद शिक्षक जो है छात्रों को बिना देखे उस अक्षर को लिखने के लिए कहते हैं।
इस विधि को क्या है, दृष्ट लेखन विधि भी कहा जाता है, यानी देखकर लिखने वाली विधि। इसमें लिखो और मूल्य से मिलाओ विधि भी कहा जाता है, यानी लिखो और मूल्य से मिलाओ विधि भी है। यानी जो देखे हुए अक्षर, जो छात्रों ने जो उनके द्वारा पढ़े हुए अक्षरों को क्या है, एक एक शब्द और फिर वाक्य को, एक दो शब्द और फिर वाक्य को लिखने के लिए यानी शिक्षक का प्रेरित करना, फिर शिक्षक जो लिखे हुए उन्हीं शब्दों को उसका संशोधन करते हुए हर एक शब्द को देखना, फिर बिना देखे उसको लिखना। इस विधि को दृष्ट लेखन विधि, इस विधि को दृष्ट लेखन विधि या जॉक टॉट विधि भी कही जाती है। आगे हम देखेंगे कि लेखन के अभ्यास, इसमें लेखन अभ्यास को तीन श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। लेखन अभ्यास को तीन श्रेणी में विभाजित किया जाता है। पहला सुलेख, अनुलेख, श्रुतलेख। सुलेख, अनुलेख, श्रुतलेख। पहले हम सुलेख के बारे में जानकारी देखेंगे। यहाँ पर देखिए सुलेख, इसमें गांधी जी ने लिखा है कि सुंदर लेख के बिना शिक्षा अपूर्ण है। सुंदर लिखावट के बिना जो शिक्षा है वो अपूर्ण है, अधूरी है, गांधी जी ने लिखा है। फिर सुंदर लेख को ही सुलेख कहते हैं, जो सुंदर स्वच्छता से सारे व्याकरण को वहां पर प्रयोग में लाकर प्रभावशाली शब्दों का, भाषा का प्रयोग करके जो लिखा जाता है, इसी को सुलेख कहा जाता है। सुंदर और शब्दों के बीच में क्या है, थोड़ी थोड़ी यानी जगह देकर, गैप देकर लिखना और सुंदर लिखावट को ही सुलेख कहा जाता है। फिर स्पष्ट पाटनीय एवं आकर्षक लिखावट सुलेख की आधारशिला है। जो स्पष्टता, फिर जो है आकर्षित जो लिखावट है, यही क्या है, इसकी आधारशिला है, यानी सुलेख की आधारशिला है। फिर सुलेख शिक्षण व्यक्ति का आवश्यक लक्षण है। जो शिक्षित व्यक्ति है उसका लक्षण जो है वो सुलेख है, आकर्षणीय लिखावट ही उसका लक्षण है। फिर ये अच्छे नंबर दिलवाने में तथा पढ़ाने वालों में रुचि जगाने में सहायक होता है। ये जो है अच्छे नंबर, परीक्षा में अच्छे नंबर, जो जिसकी लिखावट अच्छी होती है उसे परीक्षा में अच्छे नंबर दिलाने में और जो है पढ़ने वालों में रुचि उत्पन्न कराती है सुलेख। फिर अब जो है सुलेख किस तरह से अच्छे लेखन से छात्र अच्छे अंक प्राप्त करते हैं और पढ़ने वाले पर वो क्या है, अच्छा प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में सुलेख में दिया गया है। तो अब हम देखेंगे कि अनुलेख क्या है। अनुलेख, अनुलेख का अर्थ है किसी लिखावट को देखकर लिखना। अनुलेख का मतलब है किसी लिखावट को, यानी अनुलेख का मतलब है किसी लिखावट को देखकर लिखना। अभ्यास पुस्तिका में ऊपर की एक पंक्ति में कुछ वर्ण या शब्द या वाक्य लिखे होते हैं। नीचे को जो नीचे की पंक्ति पंक्तियां रिक्त होती है। छात्र ऊपर देखकर नीचे की पंक्तियों में स्वयं लिखते हैं। हस्तलेख सुधार में अनुलेख का विशेष महत्व है। छोटी कक्षाओं में इसका विशेष महत्व है। यहाँ पर देखिए अनुलेख में जो है कि ये जो पहले ही लिखी होती है उस लिखावट को देखकर नीचे जो रिक्त होती है उस लाइन में उसमें लिखा लिखते हुए छात्र उसका अनुकरण करता है, उसे लिखता है। ये जो है प्रारंभिक कक्षाओं में इसका बहुत ज्यादा ही महत्व है। इससे जो है लिखावट में सुधार आती है, कॉपीराइटिंग जिसे बोला बोला जाता है, इसमें सुधार आता है। छात्रों में लिखने में जो अशुद्धि होती है या लिखावट जिसकी ठीक से नहीं होती, जिसे अक्षरों के आकार सही नहीं पता होते, ये देखकर लिखने से उसमें सुधार आता है। यही अनुलेख है। तो हम आगे देखेंगे श्रुतलेख। ये जो है श्रुतलेख यानी जो सुनकर लिखे जाने वाले लेख को श्रुतलेख कहा जाता है, डिक्टेशन वर्ड्स। अब हम देखेंगे कि यहाँ पर इसमें शिक्षक बोलता है एवं छात्र उसे लिखते हैं। शिक्षक जो है मौखिक तौर पर कुछ वाक्य को, कुछ शब्द को बोलता है और क्या है, छात्र उसे लिखते जाते हैं। इसमें शुद्ध लेख, स्पष्ट लेख तथा गति पर ध्यान दिया जाता है। शुद्ध लेख और उसे लिखने में क्या है, जो गति होती है, जो लिखने की स्पीड होती है, जो गति होती है, उस पर ध्यान दिया जाता है। इसमें शीघ्रता, सुंदरता और शुद्धता के साथ लिखा हुआ लेख ही वास्तव में श्रुत लेख है। सुंदरता, स्पष्टता और जो है शीघ्रता से, शीघ्रता भी होनी चाहिए, सुंदरता और क्या है, शुद्धता के साथ लिखा जाने वाला जो लेख है वही श्रुतलेख है। फिर इसमें वर्तनी का, इसमें वर्तनी का मूल्यांकन हो जाता है, इसमें वर्तनी का मूल्यांकन भी होता है।
अब हम जानेंगे, अब देखिए जो लेखन शिक्षण में ध्यान रखने वाली बात, लिखते समय ध्यान रखने वाली कुछ बातों के बारे में अभी मैं आपको जानकारी दे रही हूँ। पहले तो बैठने का ढंग, छात्र जब कोई भी लिखने के लिए बैठता है उसका ढंग कैसे होना चाहिए, किस तरह से वो लिखना चाहिए, इसके बारे में पहले लिखते समय छात्रों की रीढ़ की हड्डी एकदम सीधी होनी चाहिए, वो झुककर बेंड करके नहीं लिखना चाहिए क्योंकि उसके शरीर में इससे कुछ हानियां भी हो सकती हैं। छात्रों के हड्डियों में भी कुछ क्या है विकार उत्पन्न हो सकता है, जबकि वो बहुत छोटा हो, बैठकर झुककर लिखने की अगर उसे आदत हो जाए तो इसी तरह उसके शरीर में भी कुछ दोष आ सकते हैं, यानी उसकी हड्डियां भी कुछ झुक सकती है। इसीलिए रीढ़ की हड्डी सीधे से रखकर लिखना जरूरी है। और क्या है फिर देखिए, अभ्यास पुस्तिका को आंखों से लगभग एक फुट दूरी पर रखना चाहिए। जो भी अभ्यास पुस्तिका है, जो भी वो लिख रहा है, उस पुस्तक को एक इंच दूरी पर रखकर ही लिखना है, ना कि बहुत सामने से रखकर लिखना चाहिए, क्योंकि इससे आंखों पर भी प्रभाव पड़ता है। बहुत नजदीक से नहीं, बहुत बहुत ही पास से रखकर लिखने से उसकी आंखों में भी क्या है कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, उसके आंखों में भी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए लिखते समय जो अभ्यास पुस्तिका है उसे एक इंच दूरी पर रखकर ही लिखना है। फिर देखिए, पहली तथा दूसरी उंगली के बीच में कलम को रखकर अंगूठे से पकड़ना चाहिए। कलम को निप से एक इंच ऊपर पकड़ना चाहिए। तो कलम किस तरह से पकड़ना है, तो कलम जो है दो उंगलियों के बीच और उंगली, अंगूठे के सहायता से, जो अंगूठे के सहायता से, अंगूठे के सहायता से पकड़ना चाहिए और उसे निप से एक इंच दूरी पर पकड़कर लिखना चाहिए, ताकि उसके अक्षर क्या है बहुत सुंदर और शुद्धता से वो लिख सके। कुछ छात्रों की ये क्या है आदत सी हो जाती है कि वो निप के पास पकड़कर इस तरह से पकड़कर लिखते हैं। ये गलत तरीका है। एक इंच, एक क्या है, एक इंच ऊपर, एक इंच ऊपर रखकर ही उंगलियों को, यानी निप से एक इंच ऊपर उंगलियों को रखकर ही लिखना चाहिए। और सुडौल व सुंदर अक्षर लिखना चाहिए। फिर शिरोरेखा अक्षर का आवश्यक अंग है।
कुछ छात्र HINDI वर्णमाला के जो भी अक्षर लिखते हैं उस पर शिरो शिरोरेखा नहीं डालते। ये क्या है, शिरोरेखा डालना बहुत ही आवश्यक। फिर उसका प्रयोग किए जाना चाहिए। जरूर से शिरोरेखा का प्रयोग क्या है, लिखते समय जरूर करनी चाहिए। फिर लिखने का क्रम बाएं से दाएं होना चाहिए, बाएं ओर से, बाएं ओर से दाएं ओर की तरफ ही लिखनी चाहिए, ना कि बाएं दाएं ओर से बाईं ओर, ये दाएं ओर से बाईं ओर, यहां से इस तरह से नहीं लिखना चाहिए, बल्कि क्या है, आपको बाएं ओर से दाएं ओर ही लिखनी चाहिए। फिर लिपि पत्रिका विसर्ग मात्राओं हलंत का प्रयोग सावधानी से करें। जो हलंत है, जो मात्राएं हैं, जो विराम चिन्ह है, इसका सावधानी सावधानी से ही इसका प्रयोग करना चाहिए। फिर अभ्यास, इसके लिए अभ्यास करना बहुत ही आवश्यक है। इसके लिए अभ्यास करना बहुत ही आवश्यक है। आज मैंने आपको LEKHAN KOUSHALYA के उद्देश्य, उसके गुण और उसकी जो तीन श्रेणियां हैं और LEKHAN KOUSHALYA की विधियां और किस तरह से LEKHAN KOUSHALYA लिखते समय कुछ बातों का ध्यान देना है, ये सारी बातों की जानकारी दी है। अगली कक्षा में किसी और विषय पर मैं आपको जानकारी दूंगी। धन्यवाद।